सो, दोस्तों Indigo के चेक इन के लिए आप Indigo के वेबसाइट पर आइए, फिर यहाँ इस बटन को क्लिक कीजिए और क्लिक कीजिए web check in पर। दोस्तों Indigo में web check in करने के लिए आप पहले Indigo की वेबसाइट पर आइए। वेबसाइट पर आने के लिए सिंपल वेबसाइट ढूंढ लीजिए, वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। फिर यहाँ पर ये जो आपको मेन्यू बार दिख रहा है, इस मेन्यू के अंदर आपको जाना है। सो हम इस मेन्यू में जाते हैं। इस मेन्यू में जाने के बाद याद रखिए web check in का ऑप्शन हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमने अभी web check in क्लिक कर लिया है। अब ये जो है हमारा लोकेशन मांग रहा था जो हमने अलाउ कर दिया। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक तो पीएनआर और लास्ट नेम, ये दोनों चीज़ें जो है आपको अपनी टिकट से मिलेगा। सो पीएनआर हमने यहाँ डाल दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। टिकट का भी मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ और फिर हमारा लास्ट नेम हम यहाँ भर देंगे। तो लास्ट नेम हम यहाँ भर देंगे। यहाँ पर याद रखिए सिक्स ई जो है मेरी फ़्लाइट नंबर सिक्स ई से चालू होती है, तो मैंने सिक्स ई सेलेक्ट किया है। अपेरेंटली एक टी के का भी ऑप्शन वहाँ है। यहाँ पर एक चीज़ नोट कीजिए, आपका web check in जो है 48 घंटे पहले ओपन हो जाता है फ़्लाइट टाइम से, और फ़्लाइट टाइम के 60 मिनट पहले तक जो है ओपन रहता है। और अगर इंटरनेशनल फ़्लाइट हो तो 24 घंटे पहले web check in चालू होता है और 75 मिनट पहले web check in बंद हो जाता है। तो आपको web check in जो है मैं रिकमेंड करूँगा, आप देखना आगे मुझे भी तकलीफ़ आती है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जितने जल्दी हो सके ओपन होने के बाद आपको एसएमएस भी आएगा, आप web check in कर लीजिए। सो, इस इन दोनों चीज़ों के द्वारा हमें ऑथेंटिकेट किया जाएगा और हम अभी जो है अंदर पहुंच जाएंगे इस ऐप में। यहाँ पर अब देखिए फ़्लाइट के डिटेल, पैसेंजर का नाम, सीट नंबर पहले से एक सेलेक्ट किया गया है, कॉम्प्लीमेंट्री मील मिल रही है, ये सब ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है। मेन काम होता है सीट सेलेक्ट करना। अब मैं काफ़ी लेट चेक इन कर रहा हूँ, फ़्लाइट के एक घंटे दो घंटे पहले ही चेक इन कर रहा हूँ, तो मुझे पता नहीं क्या होगा मेरी सीट्स का, तो देखते हैं। तो ये सीट सिलेक्शन ऑप्शन में जब हम आ जाए तो यहाँ पर देखिए कि सीट्स अलग-अलग टाइप के हैं, राइट। काफ़ी सारे सीट्स के लिए पैसा भी लगता है, जो ब्लू वाले हैं उनके लिए पैसा नहीं लगता है, ये फ्री वाली सीट्स भी है। तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ दिख रहे हैं। अब मुझे लगता नहीं कि कोई फ्री ऑप्शन बचा होगा यहाँ पर। तो देखिए सब पेड ऑप्शंस है, ये सारे जो है सारे पेड ऑप्शंस हैं। तो इन्होंने मुझे ये एक फ्री ऑप्शन दी हुई है जो हरे में मार्क्ड है, जिसका सीट नंबर है सिक्स ई। तो यहाँ हम कुछ कर नहीं सकते हैं, जो सीट फ्री में मिल गई है भैया लेके आगे बढ़ते हैं। तो चलो बैक दबा देते हैं। तो यहाँ पर जो है चेक इन दबा देंगे हम, बस चेक इन दबा देते हैं, आगे बढ़ते हैं, क्या कर सकते हैं। अब चेक इन होने के बाद देखिए हमारा ऑब्जेक्टिव होता है boarding pass हमारे पास आना चाहिए। कुछ कुछ और भी सिक्योरिटी की बातें हैं वो आपसे कंफर्म करवाएंगे यहाँ पर, और कोई बैगेज भी हमारा अगर हुआ तो वो भी जो है हमें देखना है। लेकिन मेन होता है कि boarding pass एसएमएस और ईमेल पर आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर वो डिटेल मांग रहे हैं, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी, जहाँ पर boarding pass आएगा।
जो हमारा डेस्टिनेशन है उसका एड्रेस भी हमें यहाँ पर डालना है। डेस्टिनेशन का एड्रेस और पिन कोड हम डाल देंगे। तो जिस शहर में आप जा रहे हैं उस शहर में आपका एक डेस्टिनेशन और पिन कोड डाल दीजिए। और कोविड का जो डिक्लेरेशन है उसमें मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ I am not Covid positive. फिर आप डिक्लेयर कर रहे हैं कि कंटेनमेंट जोन में आप नहीं रहते और कोविड के डिक्लेरेशन से, ठीक है। डेंजरस गुड्स में भी आप डिक्लेयर कर रहे हैं कि ये कोई भी डेंजरस पदार्थ आपके पास नहीं है, ध्यान से देख लीजिएगा इन चीज़ों को और अग्री एंड कंटिन्यू क्लिक कर दीजिएगा। बड़ा ही सिंपल होता है web check in का प्रोग्रेस। देखिए web check in का प्रोसेस जो है पूरा हो गया है और सक्सेसफुल हो गया है। आपको भी बैगेज अगर डालना है तो add check in baggage now कर दीजिए। तो आप अपना बैगेज भी पहले से डिक्लेयर कर सकते हैं। एक बैग पंद्रह किलो का अलाउड होता है और हाथ में जो है सात किलो का एक बैग रख सकते हैं। तो यहाँ पर जो एक बैग सेलेक्ट करके आप जनरेट बैग टैग कर सकते हैं, वो आप जाकर वहाँ पे एयरलाइन में भी प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जनरेट करके आप डिक्लेयर कर सकते हैं। ठीक है, ये सब सही लग रहा है। इस वक्त मुझे बैगेज सेलेक्ट नहीं करना है, मैं आपको boarding pass कैसे लेते हैं ये दिखा देता हूँ। जो ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर हमने अभी दिया था उस पर जो है boarding pass आ गया है। उस boarding pass को फ़ोन पर दिखाकर ही हम आगे बढ़ सकते हैं। तो बड़ा ही simple web check in process है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, लाइक कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।